सो हेलो गाइस तो कैसे हैं आप लोग? I hope सब बढ़िया होंगे और गाइस आगे भी बढ़िया रहना। सो गाइस आज हम लोग screen printing करेंगे और ये जो मेरे पास स्क्रीन है इसका जो साइज है वो 12 इंटू फिफ्टीन का है और जहाँ जहाँ पर जितने साइज़ में मुझे प्रिंट करना है उतने साइज़ को छोड़कर मैंने स्क्रीन के चारों तरफ टेप लगा दिया हूँ ताकि इतने में print ना हो। आप पूरे स्क्रीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं प्रिंट करने के लिए, पर मुझे सिर्फ इतना ही बड़ा प्रिंट चाहिए, इसलिए मैंने चारों तरफ टेप लगा दिया है। ओके, अब स्क्रीन और पेपर को, जो प्रिंटिंग पेपर है, स्क्रीन और प्रिंटिंग पेपर को अच्छे से एक दूसरे के साथ एडजस्ट कीजिए और फिर अच्छे से ड्रॉ कीजिए। पर स्क्रीन के ऊपर ड्रॉ करना एक मेरा ये एक्सपेरिमेंट है, बाकी तरीका पूरा जितना ही प्रोसेस है सब सेम होगा प्रिंटिंग का। बस मैं जो छापने की विधि है, जो इसमें मैं ड्रॉ कर रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर मैं डायरेक्ट पेंसिल से ड्रॉ कर रहा हूँ, ये तरीका मैंने एक्सपेरिमेंट करने के लिए किया है। बाकी इसका जो छापने का तरीका होता है वो अलग होता है और उसकी मैं वीडियो बाद में बना दूंगा। ओके, तो अभी मैं अच्छे से ड्रॉ कर रहा हूँ, ध्यान से देख देख के एक एक पार्ट, क्योंकि मैं एक एक्सपेरिमेंट करना चाहता हूँ कि क्या स्क्रीन के ऊपर अच्छे से ड्रॉ होगा या कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, इसलिए मैंने एक्सपेरिमेंट किया था। ओके, और बाकी मैं इसे अच्छे से ड्रॉ कर रहा हूँ। अब देखिए ये ड्रॉ हो चुका है, कुछ ऐसा दिख रहा है, तो अच्छे से ड्रॉ हो चुका है ये। अब ये जो वाइट वाइट पार्ट हैं ये हम कैसे करेंगे, जब हम प्रिंट करेंगे तो ये वाइट वाइट पार्ट कैसे करें, तो उसका भी एक तरीका होता है super coat. जहाँ जहाँ पर हमें वाइट पार्ट रखना है वहाँ वहाँ पर हमें super coat करना होता है, वहाँ वहाँ पर super coat लगाना होता है। ये कुछ इस तरह का दिखता है। तो जहाँ जहाँ पर हमें वाइट पार्ट करना है वहाँ पर हम super coat लगाते हैं और आराम से लगाना होता है। तो देखिए मैं आराम से आराम से super coat लगा रहा हूँ और यहाँ पर मैंने super coat लगा लिया है और इसे 15 मिनट के लिए हम सूखने के लिए रख देंगे, 15 से 20 मिनट, ताकि ये सूख जाए। और जब हम प्रिंट करेंगे तो जिस जिस जगह पर मैंने super coat लगाया है वहाँ वहाँ पर वाइट रहेगा, बिल्कुल भी प्रिंट नहीं होगा। ओके, यहाँ पर थोड़ी सी वीडियो शूट नहीं हो पाई थी, उसके लिए सॉरी। तो बट यहाँ पर सिंपल क्या करना है कि जो letter press ink होती है जिससे हम छपाई करते हैं उसको बस स्क्रीन के ऊपर गिराना है और किसी फुट्टे या किसी चीज़ की मदद से इसको आराम से नीचे की तरफ प्रेस करते हुए नीचे की तरफ घसीटना है। ओके, उसके बाद देखिए ये प्रिंट आ जाएगा, कुछ इस तरह का प्रिंट आ रहा है। तो ये एक experiment video थी जिसमें देखिए कुछ इस तरह का प्रिंट आया है। और जहाँ जहाँ पर देखो, जहाँ जहाँ पर मैंने super coat लगाया था वहाँ वहाँ पर वाइट है, और जहाँ जहाँ पर देखो मैंने super coat नहीं लगाया था वहाँ वहाँ पर ब्लैक हुआ है। तो super coat इंक को आर पार नहीं होने देता है। ओके, क्योंकि जो हमारी स्क्रीन होती है उसके जो स्क्रीन के अंदर छेद छेद होते हैं जिसमें से हमारी इंक आर पार होके छपती है। तो जहाँ जहाँ पर super coat लग जाएगा वहाँ वहाँ पे सफ़ेद रह जाएगा। ओके, बस कुछ इस तरह से ही प्रिंट होता है। और जो इसका दूसरा तरीका है वो और भी आसान है, क्योंकि ये experiment video थी, मैंने एक्सपेरिमेंट किया है, बाकी तरीका वही है, बस का जो दूसरा तरीका वो थोड़ा सा इससे आसान है, तो अगली वीडियो में मैं बता दूंगा। बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।